हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 15 दिसंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 15 दिसंबर 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। इस वीडियो की पीडीएफ और क्विज वगैरह सब आपको एमजेटी ऐप पर मिलेगी, तो आप एमजेटी ऐप इंस्टॉल करके रखो बिल्कुल फ्री में पीडीएफ और क्विज पाने के लिए। चलिए हम लोग क्विकली रिवीजन करते हैं कल के Current Affairs का और उसके बाद आज की Current Affairs की तरफ बढ़ेंगे। अभी अरुणाचल प्रदेश के तवांग जिले में दोस्तों भारत और चाइना के बीच में हिंसक झड़प हुई। हालांकि किसी के हताहत, जान से हताहत होने की कोई खबर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में नए जज के रूप में नियुक्त किए गए हैं बॉम्बे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस दीपांकर दत्ता। इनका प्रमोशन हुआ है सुप्रीम कोर्ट में एज ए जज। अमेरिका ने अभी हाल ही में दो महिलाओं के हस्ताक्षर वाला पहला बैंक नोट जारी किया है। जो दो महिलाएं हैं उनका नाम है जेनेट येलेन और लिन मोलेरवा। अभी हाल ही में जापान के आई स्पेस ने, आई स्पेस एक उसकी स्पेस एजेंसी है, उसने दुनिया का पहला कॉमर्शियल मून लैंडर लॉन्च किया है। और अभी हिमालयी औषधीय पौधों को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में शामिल किया गया है। ये तीन हिमालयी औषधीय पौधे हैं जो कि यहाँ पर जिनका नाम लिखा गया है, मीजोट्रोपिस पोलिटा, फ्रिजिलोरिया सिरोहोसा और डैक्टा इलारोजा हेटागिरिया। इसके बाद हम लोगों ने कल पढ़ा था सस्टेनेबल समिट्स नाम के थीम के साथ 20वां नेपाल में Kathmandu international mountain film festival आयोजित किया गया। मनोहर पर्रिकर जो कि पूर्व रक्षा मंत्री हैं और गोवा के पूर्व सीएम रह चुके थे, इनकी याद में, इनके सम्मान में गोवा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है। अभी वनीकरण परियोजना शुरू की है केरल राज्य सरकार ने। और अभी नवंबर महीने के लिए ICC player of the month का अवार्ड चुना गया जोस बटलर और सिदरा आमीन को। वहीं मेघालय को टीबी नियंत्रण कार्यक्रम के लिए सम्मानित किया गया है। ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो में जो हम लोगों ने रिवाइज कर लिया है। अब हम लोग बढ़ेंगे आज के Current Affairs की तरफ। पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs, हाल ही में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया गया? तो नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे दोस्तों मनाया गया 14 दिसंबर को। प्रत्येक वर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। ये ऊर्जा को संरक्षित करने के लिए मनाया जाता है, एक प्रकार से उसे सुरक्षित और स्टोर करने के लिए मनाया जाता है। आपको पता है ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहता है कि ऊर्जा ना तो खत्म होती है और ना ही शुरू होती है, या कहे कि ना ही उत्पादित होती है, बस एक रूप से दूसरे रूप में वो कन्वर्ट हुआ करती है। ठीक है, फिलहाल यहाँ पर राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के बारे में बात करेंगे। उन्नीस सौ इक्यानवे से ही ये मनाया जा रहा है चौदह दिसंबर को। दो हज़ार एक में एक ऊर्जा दक्षता ब्यूरो यानी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, इसका, इसके लिए एक अधिनियम लागू किया गया था। अधिनियम बोले तो एक्ट लागू किया गया था और उसी एक्ट के तहत भारत सरकार जो है वो कुछ नियम कानून लागू की है जिनको सब लोग फॉलो करते हैं, जिन पॉलिसीज को। क्लियर है ना? अच्छा, ये दिन जो है ग्लोबल वार्मिंग और जो क्लाइमेट चेंजेस है उसके बारे में लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए भी काम में आता है। अब एक से लेकर के आज तक जितने भी दिसंबर महीने के दिवस आए उनको क्विकली रिवाइज करेंगे।
एक दिसंबर को मोस्ट इंपॉर्टेंट डे मनाया गया, विश्व एड्स दिवस, इक्वलाइज इसकी थीम थी। दो दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। दो को ही राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है, जब भोपाल गैस त्रासदी हुई थी, मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस लीक हुआ था और इस वजह से हजारों की डेथ हुई थी, उसी की याद में, उसी घटना की याद में मनाया जाता है। तीन दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस, चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, इसकी थीम आप याद रखना, going out the neighbours of the maritime. पांच दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय वॉलंटियर डे, पांच को ही विश्व मृदा दिवस और सात को ही अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय सशस्त्र सेना दिवस, ठीक है, और सात को ही अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन दिवस मनाया जाता है। नौ दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस और दस दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस, इसके भी आप याद रखेंगे। ह्यूमन राइट डे बहुत इंपॉर्टेंट है। Dignity, freedom and justice for all, ये है इस, इसकी थीम। यूनिसेफ दिवस ग्यारह दिसंबर को मनाया जाता है, बारह दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस और बारह को ही अंतर्राष्ट्रीय सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस मनाया जाता है। दोस्तों हर दूसरे तीसरे आप लोग इसको जरूर रिवाइज कर लिया करो, ठीक है। जैसे दिसंबर चल रहा है, मैं भी कोशिश करता हूं कि दूसरे या फिर तीसरे दिन जब भी कोई दिवस आए आपको रिवाइज करवा दूं, तो आप लोग जो है ना एक बार जरूर रिवाइज कर लिया करो। मैं ये नहीं कर रहा हूँ रोज पढ़ो, दूसरे तीसरे या चौथे आप लोग एक बार जरूर इसकी रीडिंग लगा लिया करो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईएलओ की सत्रहवीं एशिया प्रशांत क्षेत्रीय बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये एशिया पैसिफिक रीजनल मीटिंग हुई कहां पर? सिंगापुर में। तो ए ऑप्शन आप यहां पर लगा देंगे। आर्टिकल देख लीजिए for the reference. Seventeenth Asia and the Pacific regional meeting conclude with launch of launch of Singapore statement. देखो सिंगापुर स्टेटमेंट लॉन्च किया गया है और ये भी आप याद रखेंगे, सिंगापुर स्टेटमेंट लॉन्च के साथ ही ये समिट आयोजित की गई, ठीक है। सिंगापुर स्टेटमेंट क्या है, एक प्रकार से समझिए कि इस समिट में जो कंक्लूजन निकला, जो कुछ नियम कानून बने, जिन पर कुछ बातचीत चली, वो स्टेटमेंट यहाँ पर लॉन्च किया गया, ठीक है ना, फाइनल। चलो तो आईएलओ आया है तो आईएलओ के बारे में जान लेते हैं। आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, श्रमिक संगठन, ठीक है ना। तो 1919 में इसकी स्थापना हुई थी, जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। अभी के टाइम पर नए महानिदेशक आए हुए हैं गिलबर्ट हैंगबो, ठीक है ना। पहले गाय राइडर थे, अब गिलबर्ट हैंगबो हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया जाता है एक मई को, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है ना। अब ये आया है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, तो चलिए बुक खोलिए अपना और बुक में आप पहुंचेंगे पेज नंबर आठ पर, तो आपको यहाँ पर जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं वो मिल जाएगा, ठीक है। जिन्होंने बुक नहीं ऑर्डर किया है अमेजन से जाकर के आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम लोग रिवाइज कर लेंगे जो प्रमुख संगठन है, जैसे यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी स्थापना 1945 में होती है, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। एंटोनियो गुटरेस इसके अध्यक्ष हैं, एक सौ तिरानवे सदस्य संख्या है।
ऐसे ही कॉमनवेल्थ के बारे में आप जान लो, यहाँ पर लंदन इसका हेडक्वार्टर, मैं यहाँ पर हेडक्वार्टर हेडक्वार्टर ही बोल रहा हूँ सिर्फ। World bank Washington DC, IMF ये भी वाशिंगटन डीसी, इंटरपोल का हेडक्वार्टर लियोन में है फ्रांस में, सार्क संगठन जो है उसका काठमांडू में है, आईएलओ का जिनेवा में, और ये देखो नए अध्यक्ष जो है गिलबर्ट हैंगबो, ठीक है, और नाटो जो है ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है। ऐसे ही डब्ल्यू एच ओ जिनेवा में, एफ ए ओ यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ये रोम में है, इटली में है, ब्रिक्स का संघाई में है, ओपेक का है वियना में, यूनेस्को का पेरिस में और यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में। ऐसे ही सभी जो संगठन है इनका आप अध्यक्ष के नाम सहित पढ़ सकते हैं पेज नंबर आठ पर, ठीक है। चलो आगे, हाल ही में पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में दिव्या टीएस ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीत लिया है दोस्तों गोल्ड मेडल। अभी पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप चल रही है और इसमें इन्होंने गोल्ड जीत लिया है। ये कर्नाटका की रहने वाले हैं, कहाँ के हैं? कर्नाटक के हैं। तो इन्होंने अभी हाल ही में जो भोपाल में चल रहा है इवेंट उसमें गोल्ड जीत लिया है। इन्होंने उत्तर प्रदेश की संस्कृति बाना को हराया है टेन मीटर एयर राइफल के महिला इवेंट में। ओके, ओलंपियन जो मनु भाकर है, ओलंपियन क्यों? क्योंकि ओलंपिक जा चुकी हैं। इन्होंने जूनियर महिला एयर पिस्टल का खिताब जीता है और तेलंगाना की ईशा सिंह को हराया है फाइनल में। ये आयोजित कहाँ किया जा रहा है, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं आयोजन, आयोजन जो है ये भोपाल में हो रहा है, ठीक है। भोपाल कहाँ पर पड़ता है जी? मध्य प्रदेश में पड़ता है। आगे, हाल ही में किसने हाइपरसोनिक व्हीकल का सफल परीक्षण किया? तो दोस्तों इसरो ने अभी हाइपरसोनिक व्हीकल का सफल परीक्षण किया है। हाइपरसोनिक क्या होता है इसको पहले समझो। देखो हाइपरसोनिक, हाइपरसोनिक वो होता है जब मिसाइल हो या फिर कोई भी ऐसा एयरक्राफ्ट हो, आप समझ लो कि जिसकी स्पीड ध्वनि की, यानी कि वो जो साउंड होती है इसकी स्पीड की पांच गुना हो जाती है, पांच गुना हो जाती है, तो उस पांच गुना या उससे ज्यादा हो जाती है तो उसे हाइपरसोनिक स्टेज कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब यहाँ पर मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, देखो एक होता है मोनोसोनिक, मोनोसोनिक तो मोनो मतलब होता है वन, ठीक है ना। तो वन का मतलब होता है कि जिसकी जो स्पीड है वो स्पीड ऑफ साउंड से बराबर हो लगभग, या एक मैक हो, एक मैक हो, ठीक है। ध्वनि की चाल आप जानते ही हो, तो उसकी बराबर अगर हो तो एक मैक होती है। और अगर यहाँ पर सुपरसोनिक बात की जाए, सुपरसोनिक, तो सुपरसोनिक वो होता है जिसकी स्पीड जो है ना ये बिलो फाइव मैक हो, यानी पांच मैक से नीचे, तो एक मैक से लेकर के एक मैक से ज्यादा हो और पांच मैक के नीचे हो, इतनी अगर स्पीड है तो सुपरसोनिक है। लेकिन हाइपरसोनिक वो होता है ना, हाइपरसोनिक वो होता है जिसकी स्पीड जो होती है वो ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव मैक होती है, पांच मैक से ज्यादा, पांच मैक से ज्यादा की स्पीड हो या फिर उसके बराबर हो, वो होती है हाइपरसोनिक। कुछ एग्जाम्पल देख लो, मोनोसोनिक में बहुत सारे आपको मिसाइल्स दिख जाएंगी, सुपरसोनिक में आपको ब्रह्मोस वगैरह दिख जाएगी, ब्रह्मोस मिसाइल जो होती है ये।
ये सुपरसोनिक होती है। और हाइपरसोनिक जो है ना रसिया का जरकॉन मिसाइल, जरकॉन मिसाइल जो है ना रसिया का ये है। और अभी अमेरिका दावा कर रहा है कि उसने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है, उसके बारे में मैं आपको आने वाले दिनों में बताऊंगा, ठीक है। अभी रिसेंटली ही वो हुआ है और अभी तक तो रसिया ही सफल परीक्षण किया था, लेकिन अब अमेरिका ने भी कर लिया है, ठीक है। और भारत भी अपना ब्रह्मोस टू जो बना रहा है वो भी दावा कर रहा है कि वो भी होगा हाइपरसोनिक मिसाइल अपना। तो इसके लिए एक हाइपरसोनिक व्हीकल होता है, हाइपरसोनिक व्हीकल जो होता है वो अभी सफल परीक्षण इसरो ने कर लिया है, ठीक है ना। तो अब ये व्हीकल जो होगा ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। ये तो आपको यहाँ पर नासा का सिंबल वाला दिख रहा है क्योंकि एक सांकेतिक रूप से चित्र लिया गया है। तो हाइपरसोनिक व्हीकल जो होता है, यहाँ पर लिखा भी गया है बहुत अच्छे तरीके से, a vehicle that travels at least five time faster than the speed of sound और ग्रेटर देन मैक फाइव, ठीक है। तो ये इसका ट्रायल सक्सेसफुली अभी इसरो ने कर लिया है। इसरो के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, मुख्यालय बेंगलुरु में है, अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ जी। इसरो के कुछ घटनाओं के बारे में बात करते हैं जो पिछले दिनों में अभी घटित हुई या कहें कि इसके द्वारा लॉन्चेस वगैरह किए गए। इसरो ने दोस्तों अभी S L V D one mission launch किया था पिछले साल, मतलब पिछले साल क्या, अभी तो ये चल ही रहा है दो हज़ार बाईस में ही। ये था, ये था S L V D one mission जो कि हो गया था फेल, फेल हो गया था, ठीक है ना। ये स्मॉल लॉन्च व्हीकल था। इसके अलावा इसरो का जो चंद्रयान टू था जो दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया था बाईस जुलाई को, ठीक है, जो अपना रोवर उतरने में थोड़ा सा दिक्कत हो गई थी, उसने अभी सोडियम की प्रचुरता का पता लगाया है चंद्रमा पर। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। इसके अलावा इसरो ने छत्तीस उपग्रह लॉन्च किए अभी वन वेब के, ये भी आपको याद रखना। वन वेब जो है आपको बता दें लंदन बेस्ड एक स्पेस एजेंसी ही है, एक कंपनी है, स्पेस टेक कंपनी है, ठीक है। शंकर सुब्रमण्यम इसरो के आदित्य एल वन मिशन के ये प्रमुख बनाए गए। आदित्य एल वन मिशन आपको पता होना चाहिए, ये सूर्य की कोरोना, जो सूर्य की जो बाहरी परत है उसको एक्सप्लोर करने के लिए लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। सौर मिशन होगा इसरो का। इसके अलावा इसरो ने अभी हाल ही में दोस्तों जून में दो हज़ार तेईस में घोषणा करी है कि वो अपना तीसरा चंद्र मिशन या लॉन्च करेगा, यानी कि चंद्रयान थ्री लॉन्च करेगा कुछ ही महीनों बाद। आज से अगर जोड़ें तो हम लोग लगभग छह महीने के बाद इसरो इसे लॉन्च करेगा। इसके अलावा इसरो जापान के साथ मिलकर के चंद्रमा के अंधेरे वाले हिस्से के साथ भी रिसर्च करेगा, जापान के साथ संयुक्त मिशन करेगा। स्काई रूट आपको पता होगा जो कि प्राइवेट स्पेस एजेंसी है, उसने इसरो के साथ ही, ही मिलकर के, यानी इसरो के लॉन्च पैड से मिलकर के विक्रम एस नाम का पहला, विक्रम एस नाम से पहला प्राइवेट रॉकेट सिस्टम लॉन्च किया, ठीक है। और जैसे आप लोग रिक्वेस्ट करते रहते हो ना कि साइंस एंड टेक का सर आप वीडियो नहीं बना रहे हो, तो यहीं पर एक ही में मिल जा रहा है सब कुछ, ध्यान से पढ़ते चलो। विक्रम एस रॉकेट क्या है? ये स्काई रूट द्वारा बनाया गया भारत का प्राइवेट रॉकेट है, भारत का पहला प्राइवेट कंपनी द्वारा बनाया गया रॉकेट है।
और इसको इसरो के लॉन्च पैड से लॉन्च किया गया। अच्छा, इसरो के लॉन्च पैड से तो लॉन्च किया गया, अभी आपको अग्निकुल कॉस्मोस नाम का एक कंपनी भी नजर आया जिसने अपना ही लॉन्च पैड बना दिया। तो पहला निजी लॉन्च पैड किसने बनाया? अग्निकुल, अग्निकुल कॉस्मोस ने बनाया। चलो अच्छी बात है, ये भी प्राइवेट एक स्पेस एजेंसी ये भी बढ़ रही है। अभी इसरो ने एक P S L V, P S L V C fifty four नाम से जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया, साथ ही साथ आठ और मिनी सैटेलाइट को लॉन्च किया। इतना तो आप इसरो से याद रखना, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कहां पर सातवीं इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट शुरू हुई? तो सातवीं इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट जो है ये नई दिल्ली में शुरू हुई है। यहाँ पर आप देख पाओगे, आर्टिकल भी है आपके सामने। ये दिसंबर पांच पंद्रह से बिगन हुई है, ठीक है, पंद्रह दिसंबर से। नीति आयोग के द्वारा आयोजित की गई और ये फाइव पी पर काम करेगा, ठीक है। फाइव पी क्या होता है? फाइव पी मतलब people, policies, plans, programme and project. तो इन फाइव पी को फोकस करते हुए ये काम करेगा, mapping and convergence of five P, ठीक है। तो दुनिया भर और भारत से नए तकनीकी नवाचारों, अनुसंधानों यानी रिसर्चर्स और जो पॉलिसीज होते हैं उनको प्रदर्शित करने के लिए ये समिट आयोजित किया गया, what, India water impact summit, ठीक है। आगे, हाल ही में किसको सार्वजनिक नेतृत्व के लिए सीज पुरस्कार से सम्मानित किया गया? एस I E S पुरस्कार। ये दोस्तों अभी हाल ही में हमारे पूर्व राष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी को दिया गया है। यहाँ पर आप देख पाओगे former vice president Venkaiah Naidu confer with SIES award, ठीक है, पब्लिक लीडरशिप के लिए इनको दिया गया है। अच्छा, ये सीज का मतलब क्या होता है? सीज कैपिटल में लिखा है तो उसका फुल फॉर्म भी होगा, बिल्कुल। इसका मतलब होता है Shri Chandrasekharendra Saraswati national eminence award, ये है सीज, ठीक है, ओके। हालांकि इस कटे इसमें बहुत सारी कैटेगरी में और भी अवार्ड दिए गए, जैसे कि केरल के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान को दिया गया, ठीक है, और रतन टाटा जी को दिया गया, इसके अलावा मार्तंडा वर्मा को दिया गया, बहुत सारे अवार्ड दिए गए। लेकिन आपको यहाँ पर केवल और केवल एम वेंकैया नायडू को याद रखना है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सीज पुरस्कार इनको दिया गया, किसके लिए? इनको दिया गया है सार्वजनिक श्रेष्ठता, सामुदायिक नेतृत्व और यानी कि कहें पब्लिक लीडरशिप, मोटा मोटा कहो तो। भारत के ये तेरहवें उपराष्ट्रपति थे, ग्यारह अगस्त 2017 से ग्यारह अगस्त 2022 तक रहे। अभी चौदहवें उपराष्ट्रपति कौन है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे। अच्छा, मैं नाम बता दे रहा हूं, आप पहले बताइए इनके गवर्नर ये कहाँ के थे, ठीक है ना। जगदीप धनखड़ हैं वर्तमान में, जगदीप धनखड़ जी हैं। आप मुझे कमेंट करके बताओ ये इससे पहले कहाँ के गवर्नर थे। सीज की स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस में हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। आगे, हाल ही में भारत के मुख्य न्यायाधीश ने किस राज्य के दस जिलों में डिजिटलीकरण केंद्रों का उद्घाटन किया? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो कि हैं D Y Chandrachud, D Y Chandrachud ji, इन्होंने क्या किया कि अभी उड़ीसा में, कहां पर, उड़ीसा राज्य में दस जिलों में डिजिटलीकृत केंद्रों का उद्घाटन किया हुआ है। यहां पर आप देख पाओगे CJI DY Chandrachud inaugurate ten district court digitization hub in Odisha. ठीक है, अब इसको नाम दिया गया है डीसीडीएच। डीसीडीएच बोले तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट डिजिटाइजेशन हब। ठीक है, अब इससे क्या होगा ना कि जो भी जो ये जो जिले होंगे जहां पर ये शुरू किया गया है, यहाँ पर जब डिजिटलीकृत केंद्र हो जाएंगे तो जो मुकदमे हैं, जो केसेस हैं, केस रिकॉर्ड हैं, इनको डिजिटाइज किया जाएगा और थोड़ा सा आसानी हो जाएगी एक दूसरी जगह से फाइल ट्रांसफर करना हुआ, फाइल खोजना हुआ, ठीक है, ये सब बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, तो यहाँ सब पर चीजें आसान हो जाएगी अगर डिजिटलीकृत हो जाएगी तो। अभी क्या है, अभी फाइल एक जगह स्टोर रहती है, एक रूम में जाओगे वहां पर वकील को पैसा दोगे वो जाकर के ढूंढता है, लेकिन जब कंप्यूटर में आ जाएगा तो कंप्यूटर में एक बार सर्च पर जाकर के लिखना है, तुरंत वो फाइल आपका केस मिल जाएगा। ठीक है, तो ये डिजिटाइजेशन का फायदा है। आगे, हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने किस बैंक में अपनी अधिकांश हिस्सेदारी बेचने का फैसला लिया? तो दोस्तों अभी हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने कहा है कि वो नैनीताल बैंक में अपनी जो मैक्सिमम शेयर है ना उसे बेचेगा, सेल करेगा। आपको जान करके हैरानी होगी, नैनीताल बैंक जो है, नाम का नैनीताल बैंक है, इसमें बैंक ऑफ बड़ौदा का 98.57% शेयर है। सोचो अट्ठानवे दशमलव पांच सात परसेंट शेयर केवल और केवल बैंक ऑफ बड़ौदा का है नैनीताल बैंक में, यानी एक प्रकार से कहें कि ये बैंक ऑफ बड़ौदा ही है। ठीक है, तो ये कहा है कि अब अपनी इसमें से कुछ हिस्सेदारी बेचेगा। ठीक है, 1973 में नैनीताल बैंक का इसने एक्विजिशन कर लिया था बैंक ऑफ बड़ौदा ने, नैनीताल बैंक का, और अब इसकी हिस्सेदारी कुछ बेचेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में अगर बात करें आपसे तो 1908 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है वडोदरा गुजरात में, वडोदरा गुजरात में है, और इसके जो एमडी और सीईओ हैं वो है संजीव चड्ढा, संजीव चड्ढा जी हैं। ठीक है ना। अच्छा, एक चीज और, बैंक ऑफ बड़ौदा ने अभी हाल ही में एक पुरस्कार जीता है, ईएजी पुरस्कार, ईएजी वित्तीय सुरक्षा पर ईएजी पुरस्कार जीता है, याद रखेंगे आप। बैंक ऑफ बड़ौदा में ही एक, एक अप्रैल 2019 को विजया बैंक और देना बैंक का विलय हुआ था, विजया बैंक और देना बैंक का विलय हुआ था। ये दोनों पॉइंट भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अपनी जो पुस्तक आई है जिन जिन लोगों ने नहीं लिया है वो जा करके ले सकते हैं। अब डिलीवरी चार्ज भी फिक्स हो गया है, अमेजन पर अवेलेबल है, आप जा करके इसे परचेज कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, पिन कमेंट में भी दिया गया है। इसके अलावा आप एमजेटी, एमजेटी बुक अगर लिखोगे अमेजन पर जाकर के, अमेजन शॉपिंग ऐप पर, तब भी आपको मिल जाएगा। ठीक है, आगे, हाल ही में कॉलेजियम ने सुप्रीम कोर्ट के लिए हाई कोर्ट के कितने जजों को नाम की सिफारिश की? तो अभी हाल ही में कॉलेजियम ने सुप्रीम कोर्ट के लिए हाई कोर्ट के पांच जजों के नाम की सिफारिश करी है। देखो, जो सुप्रीम कोर्ट में जो जज जाते हैं तो उसके लिए कॉलेजियम ही नाम सेंड करता है। तो पांच हाई कोर्ट के जज को रिकमेंड किया, इसमें कुछ चीफ जस्टिस हैं, कुछ जज हैं, जैसे पंकज मित्तल, जस्टिस पंकज पंकज मित्तल जो है राजस्थान हाई कोर्ट के वर्तमान में चीफ जस्टिस हैं और ये अब जाएंगे वहां पर एज ए जज बन के। ध्यान रखना ये पांचों जो हैं ये सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे तो वहां पर एज ए जस्टिस जाएंगे, ठीक है ना, जज के रूप में जाएंगे, चीफ जस्टिस के रूप में नहीं जाएंगे। संजय करोल जो है पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ये भी जाएंगे वहां पर जज बनेंगे। पीवी संजय कुमार मणिपुर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ये भी जाएंगे वहां पर जज बनेंगे। और जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह जो है पटना हाई कोर्ट के जज हैं, ये भी वहां पर जाएंगे जज बनकर। इसके अलावा जस्टिस मनोज मिश्रा इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, ये भी जाएंगे वहां पर जज बनेंगे, ठीक है। तो ये पांच जो है ये सुप्रीम कोर्ट में बनेंगे। अभी मैंने आपको दीपांकर दत्ता वाला जब बात बताया था कि दीपांकर दत्ता भी पहुंच गए हैं ऑलरेडी, तो वो हो गए थे अट्ठाईसवें नंबर के, यानी कि टोटल संख्या अट्ठाईस हो गई थी। अब ये पांच और जुड़ जाएंगे तो टोटल कितना हो गया तैंतीस। एक एक कौन है चीफ जस्टिस, तो टोटल संख्या कितनी हो गई चौंतीस। मैक्सिमम यही तो मैंने बताया था कि चौंतीस ही हो सकते हैं, तो बिल्कुल फुलफिल हो गया अब, ठीक है ना। चलो तो ये आप याद रखेंगे कि चौंतीस मैक्सिमम संख्या हो सकती है जिसमें से एक होगा चीफ जस्टिस अपना। जनवरी 2023 में आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों आठवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव ये भोपाल मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाएगा। कब? जनवरी 2023 में। यहाँ पर आप देख पाओगे यूनियन मिनिस्टर हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी, इन्होंने इसके बारे में बताया हुआ है India International Science Festival to be held in Bhopal in January 2023, ठीक है। अब देखो जी ट्वेंटी की भी समिट भारत मेजबानी कर ही रहा है 2023 में, और 2023 में क्या दिसंबर से ही शुरू हो गया है, भारत अध्यक्षता करना शुरू कर दिया है। तो 2023 में और कौन कौन चीज की मेजबानी करने वाला है भारत? जी ट्वेंटी की करेगा, एससीओ समिट की करेगा, इसके अलावा हम लोग वर्ल्ड कप की करेंगे, वर्ल्ड कप होगा जो 2023 का, इसकी मेजबानी करेंगे। इसके अलावा हम लोग हॉकी विश्व कप की भी करेंगे, हॉकी विश्व कप की करेंगे। और इसके अलावा जो ब्लाइंड का होगा, blind T twenty world cup होगा, उसकी मेजबानी करेंगे। स्ट्रीट चाइल्ड जो होगा cricket, street child cricket world cup जो होगा इसकी करेंगे हम लोग मेजबानी। और यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव ये तो भारत में होता ही है फिलहाल। तो भोपाल में मौलाना आजाद प्रौद्योगिकी संस्थान में किया जाएगा 21 से 24 जनवरी, आठवां संस्करण होगा, 2015 में शुरू हुआ था नई दिल्ली में, ठीक है। साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के क्षेत्र में भारत की उपलब्धि जो है उसको चिन्हित करने के लिए आयोजित किया जाता है। और अच्छे से रिवीजन करने के लिए बुक में खोलिए चैप्टर नंबर तेरह। चैप्टर नंबर तेरह किताब में खोलेंगे तो आयोजन और सम्मेलन मिलेगा, यहाँ पर रिवाइज कर लो। जर्मनी जो है ये इस बार जी ट्वेंटी जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी किया था, ठीक है ना। जी ट्वेंटी की इंडोनेशिया किया था, जी सेवन या ग्रुप ऑफ सेवन, इसके बारे में यहाँ पूरा डिटेल दिया गया है। पिछला संस्करण कहाँ पर हुआ था? यूके में हुआ था, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर सारी चीजें मतलब जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है वो भी दी जाती है।
सोलहवां भारत डिजिटल शिखर सम्मेलन ये कहां पर हुआ? इसका उद्घाटन पीयूष गोयल जी ने किया था। ये आभासी रूप से था, यानी कि वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग था। इसकी थीम याद रखेंगे, सुपर चार्जिंग स्टार्टअप, ठीक है। डब्ल्यू ई एफ का दावोस एजेंडा, एजेंडा शिखर सम्मेलन, पीएम मोदी जो हैं ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से इसमें जुड़े हुए थे। भारत मध्य एशिया शिखर सम्मेलन की मेजबानी प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया, पहला ये संस्करण था इस बार का, ठीक है। और, और तो और कर्नाटक के हम्पी में देवनाथ यात्रम नाम का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ, अभी ये cgl में पूछा गया था, देवयातनम, ठीक है। इसके अलावा विमेन एट वर्क कार्यक्रम कर्नाटक ने शुरू किया। छत्तीसवीं अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक कांग्रेस ये नई दिल्ली में हुई। फिक्की ने हैदराबाद में विंग्स इंडिया का आयोजन किया, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपसे। इसके अलावा विशाखापत्तनम में इंडियन साइकाट्रिक सोसाइटी राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया, इसकी थीम थी bridging mind connecting generations. BIMSTEC शिखर सम्मेलन जो हुआ इसकी अध्यक्षता श्रीलंका कर रहा है, ठीक है ना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हिस्सा लिया। होम्योपैथी पर यह हुआ, अभी वैज्ञानिक सम्मेलन का उद्घाटन सर्बानंद सोनोवाल जी ने किया। तो ये सारी चीजें हैं, ये खूबियां हैं जो पुस्तक को बनाती हैं बेस्ट। नहीं लिए हो तो अमेजन से जाकर के अब भी ऑर्डर करो इसको। बात कर लेते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। वन स्कूल वन आईएएस योजना केरल की है। फीफा वर्ल्ड कप में खेली जाने वाली बॉल को नाम दिया गया है अल रिहाला, बनाया है एडिडास ने। आज आपको क्या बताना है, बॉम्बे हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अभी कौन नियुक्त किए गए हैं? आपको पता है कि दीपांकर दत्ता गए अब सुप्रीम कोर्ट में। मनोहर पर्रिकर को किस पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया जा चुका है? दोनों क्वेश्चन के बारे में आपको जो भी पता होगा डिटेल में जरूर आंसर करना। और यहीं पर वीडियो को एंड करते हैं, वीडियो लंबी जा सकती है। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।